आज की कक्षा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बच्चों, आज हम पर्यावरण अध्ययन के अंतर्गत कक्षा चार की हमारा परिवेश पाठ्य पुस्तक का पाठ ग्यारह, जल है जीवन का पहला भाग पढ़ेंगे। बच्चों, इस भाग में हम जल स्रोतों के बारे में जानेंगे, जल प्रदूषण के कारण और प्रभावों को समझेंगे, साथ ही प्रदूषित जल से होने वाले रोग और उनसे बचाव के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं पाठ ग्यारह, जल है जीवन का पहला भाग। जल यानी पानी। पानी से तो आप सभी लोग बहुत अच्छी तरह से परिचित हैं। क्या आप लोग बता सकते हैं दिन भर में हम किन किन कामों में पानी का प्रयोग करते हैं? ये प्रश्न तो बहुत आसान है, इसका उत्तर तो आप फटाफट दे देंगे, क्योंकि हम सभी दिन भर के बहुत से कामों में पानी का प्रयोग करते हैं, जैसे पीने के लिए, कपड़े धोने के लिए, बर्तन साफ करने के लिए, पौधों में डालने के लिए, पशुओं को पिलाने के लिए, ब्रश करने के लिए, हाथ साफ करने के लिए और भी बहुत से कामों में पानी का प्रयोग होता है। अब आप सोचिए, यदि आपको बिना पानी के रहना पड़े तो कैसे रहोगे? क्या आप लोग बिना पानी के रह पाओगे? आप लोग सोच रहे होंगे बिना पानी के कोई कैसे रह सकता है। आप लोग बिल्कुल सही सोच रहे हैं, पानी के बिना कोई भी नहीं रह सकता। न केवल मनुष्य बल्कि कोई भी जीव जंतु या पेड़ पौधा पानी के बिना बिल्कुल भी नहीं रह सकता। इसीलिए तो कहते हैं जल है जीवन। और बच्चों, हमारे पाठ का क्या नाम है? हम्म, बिल्कुल सही, हमारे पाठ का नाम है जल है जीवन। आज इस पाठ में हम पानी के बारे में ही बहुत सी बातों को जानेंगे और नई-नई जानकारियां प्राप्त करेंगे। आप लोगों ने जल यानी पानी से संबंधित बहुत से नारे सुने होंगे, जैसे जल है जीवन, पान जल अनमोल है, जल बहुमूल्य है, जल है तो कल है। बच्चों, ये सभी नारे जल के महत्व को समझाने के लिए ही बनाए गए हैं।
और विश्व में, पूरे संसार में विश्व जल दिवस 22 मार्च को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। 22 मार्च को होता है विश्व जल दिवस। इस अवसर पर विद्यालयों में जल के महत्व को समझाने के लिए, जल प्रदूषण रोकने के लिए और जल संरक्षण के लिए प्रेरित करने के लिए बहुत से कार्यक्रम कराए जाते हैं, प्रतियोगिताएँ कराई जाती हैं। बच्चों, जल संरक्षण का अर्थ होता है जल की रक्षा, यानी पानी बचाना। और आप ये तो जानते ही हो कि समय-समय पर हम सभी के विद्यालयों में जल संरक्षण के लिए, जल को प्रदूषण से बचाने के लिए बहुत से कार्यक्रम होते रहते हैं। आप लोग भी अपने विद्यालयों में इस प्रकार के कार्यक्रमों में जरूर प्रतिभाग करते होंगे। बच्चों, पानी हमारे लिए बहुत आवश्यक है। क्या आपने कभी सोचा है कि यह पानी मिलता कहाँ से है, आता कहाँ से है ये पानी? बच्चों, जहाँ जहाँ से हमें पानी मिलता है उन्हें जल स्रोत कहते हैं, यानी जहाँ जहाँ से पानी मिलता है उन्हें जल के स्रोत कहते हैं। जैसे नदी, तालाब, झीलें। आप लोगों ने देखा होगा बारिश के समय तालाब, पोखरें भर जाती हैं, नदियों का जल स्तर बढ़ जाता है, यानी नदियों में पानी की मात्रा बहुत बढ़ जाती है, झीलें भी भर जाती हैं। बच्चों, इन सभी में जो पानी पाया जाता है वह धरती की ऊपरी सतह पर पाया जाता है, इसे धरातलीय जल कहते हैं। और यह पृथ्वी की ऊपरी सतह पर पाया जाता है, इसीलिए यह सतही जल भी कहलाता है। नदी, झीलें, तालाब धरातलीय जल की स्रोत हैं। बच्चों, यह जो पानी है जो हमें धरातल की ऊपरी सतह पर पाया जाता है, यह क्या कहलाता है? धरातलीय जल। और इसके स्रोत क्या हैं? नदी, तालाब, पोखर और झीलें। आप लोग यहाँ चित्र में झील, तालाब और नदी देख रहे हैं। यह धरातलीय जल के स्रोत हैं, जिनमें नदियाँ धरातलीय जल की प्रमुख स्रोत हैं। आप लोगों ने अपने आसपास जल के इन स्रोतों को देखा भी होगा। अब आगे बढ़ते हैं। जैसा कि अभी हमने चर्चा की थी कि पानी तो हमें बहुत सारे कामों में प्रयोग करना पड़ता है। क्या हम नदी, तालाब और झीलों से सीधे पानी लेकर अपने सारे काम करते हैं? नहीं ना। जानते हैं जल को उपयोग में लाने के लिए क्या-क्या किया जाता है। बच्चों, सबसे पहले पानी को संग्रहित किया जाता है, यानी इकट्ठा किया जाता है।
पानी की बड़ी बड़ी टंकियों में, जैसी टंकी आप इस चित्र में देख रहे हैं, ऐसी ही टंकियों में पानी को इकट्ठा किया जाता है। फिर इसे शुद्ध करके पाइप के माध्यम से घरों में पहुँचा दिया जाता है। आप में से कुछ बच्चों के यहाँ पाइप के माध्यम से पानी आता भी होगा। हम लोगों ने धरातलीय जल के बारे में तो जान लिया और यह भी जान लिया कि जो जल भूमि की ऊपरी सतह पर होता है वह धरातलीय जल होता है और यह हमें नदी, तालाब, झीलों से मिलता है। लेकिन बच्चों, पानी तो हमें हैंडपंप, नलकूप नलकूप यानी ट्यूबवेल और कुओं से भी मिलता है, लेकिन यह पानी भूमि की ऊपरी सतह पर तो नहीं पाया जाता। फिर इनमें पानी कहाँ से आता है? आप जानते हैं इनमें पानी कहाँ से आता है? आप लोग बिल्कुल सही सोच रहे हैं। इनमें जो पानी होता है वह भूमिगत जल होता है। बच्चों, जब धरातलीय जल जैसे नदी, तालाब, झीलों और पोखर का पानी धीरे धीरे रिस रिस कर जमीन के अंदर इकट्ठा हो जाता है, तब यह भूमिगत जल कहलाता है। और यही भूमिगत जल हमें हैंडपंप, नलकूपों और कुओं से प्राप्त होता है। बच्चों, आप लोग इस चित्र में देख रहे हैं कि जो हम जल को संग्रह करते हैं। बच्चों, आप लोगों ने यह भी जान जानना होगा कि जो जल होता है उसका उपयोग नदियों पर बांध बनाकर भी किया जाता है। नदियों के पर बांध बनाकर जल को रोका जाता है और उसकी दिशा को परिवर्तित किया जाता है और इसमें से पानी में से नहर निकाली जाती हैं। इन नहरों के पानी का प्रयोग सिंचाई के लिए किया जाता है और बिजली बनाने में भी पानी की सहायता ली जाती है। हम बात कर रहे थे जल के अन्य स्रोतों के बारे में जो हमें भूमिगत जल के स्रोत कहलाते हैं। आप लोग चित्र में हैंडपंप, ट्यूबवेल और कुआं देख रहे हैं। यह भूमिगत जल के स्रोत हैं। भूमिगत जल यानी जो पानी धीरे धीरे जमीन के अंदर इकट्ठा हो जाता है, यह पानी भूमिगत जल कहलाता है। आप लोगों ने अपने आसपास भूमिगत जल के इन स्रोतों के बारे में अच्छी तरह से जाना होगा। और हैंडपंप तो हमारे विद्यालयों में और आप सभी के घरों में आप लोगों ने देखे ही होंगे। जल के इन भूमिगत जल के इन स्रोतों के जल का प्रयोग पीने के लिए, कपड़े धोने के लिए और सिंचाई आदि करने के लिए किया जाता है। अब आप लोग धरातलीय जल के बारे में जान गए। वह पानी जो भूमि की ऊपरी सतह पर पाया जाता है, वह धरातलीय जल कहलाता है और यह हमें नदी, तालाब, झीलों और पोखरों से प्राप्त होता है। और भूमिगत जल वह जल कहलाता है जो रिस रिस कर ज़मीन के अंदर इकट्ठा हो जाता है। यह हमें नलकूप, हैंडपंप, कुओं आदि से प्राप्त होता है। बच्चों, अब हम आगे बढ़ते हैं और जानते हैं जल प्रदूषण के बारे में। जब झीलों, नदियों, नहरों, समुद्रों तथा अन्य जल अन्य जल निकायों में विषैले पदार्थ शामिल हो जाते हैं या किसी प्रकार की गंदगी शामिल हो जाती है, तब इसे जल प्रदूषण कहते हैं। यानी आप लोगों ने अपने आसपास देखा होगा कि कुछ तालाबों में, कुछ नदियों में बहुत गंदा पानी होता है और जब पानी में गंदगी घुल जाती है तब इसे जल प्रदूषण कहते हैं और इस प्रकार के पानी को प्रदूषित जल कहते हैं। प्रदूषित जल से बहुत सारे प्रभाव पड़ते हैं। यदि पानी में प्रदूषण बहुत अधिक हो जाता है तब इसका असर हमारे स्वास्थ्य पर पड़ता है। हमें प्रदूषित जल से बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं। आप लोगों ने अपने आसपास तालाब, नदियों में देखा होगा, कई बार बहुत सारी गंदगी इकट्ठी हो जाती है। क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि पानी में यह गंदगी कहाँ से आती है? जल प्रदूषित कैसे हो जाता है? अब हम लोग जल प्रदूषण के कारणों को विस्तार से जानने का प्रयास करेंगे। जल प्रदूषण के कुछ प्रमुख कारण हैं नदी, तालाब आदि में कूड़ा करकट डालना। बच्चों, आप लोगों ने देखा होगा घरों से, गांवों से, शहरों से, कस्बों से बहुत सारा कूड़ा करकट निकलता है और यह सारा कूड़ा करकट सीधे जाकर नदियों में और तालाबों में डाल दिया जाता है, जिसके कारण नदी और तालाबों का पानी दूषित हो जाता है। ना, नालों का गंदा पानी नदी में गिरना। बच्चों, जो नाले होते हैं वो पूरे शहर की, गांव की, कस्बे की और सभी घरों की गंदगी लेकर जाते हैं। उनमें सभी घरों का गंदा पानी गिरता है और यह गंदा पानी जाकर नदियों में गिरा दिया जाता है, जिससे नदियों का जल गंदा हो जाता है, यानी नदियों का पानी प्रदूषित हो जाता है। कारखानों से निकलने वाले अपशिष्ट पदार्थों का नदियों में गिरना।
बच्चों, छोटे बड़े बहुत प्रकार के कारखाने होते हैं, फैक्ट्रियाँ होती हैं और इनमें बहुत सी वस्तुएँ बनाई जाती हैं। इन वस्तुओं के बनने में कई प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ बनते हैं। यानी अपशिष्ट पदार्थ का अर्थ होता है बहुत सारा कूड़ा कचरा निकलता है और यह अपशिष्ट पदार्थ नदियों में गिरा दिए जाते हैं, जिसके कारण नदियों का पानी गंदा हो जाता है, नदियों का पानी प्रदूषित हो जाता है। कुआँ कुआँ तालाब के पास नहाना, कपड़ा धुलना एवं जानवरों को नहलाना। बच्चों, आप लोगों ने देखा होगा कुछ लोग कुआँ या तालाब के पास नहाते हैं, कपड़े धोते हैं और अपने जानवरों को भी नहलाते हैं, जिससे सारी गंदगी कुएँ या तालाब में चली जाती है और उनका पानी गंदा हो जाता है। खेती में रासायनिक उर्वरकों तथा कीटनाशक दवाओं के प्रयोग से भूमिगत जल का दूषित होना। बच्चों, भूमिगत जल क्या होता है? आप लोग बिल्कुल सही सोच रहे हैं। अभी हमने पढ़ा है कि जो जल धीरे-धीरे रिस रिस कर जमीन के अंदर इकट्ठा हो जाता है, वह जल भूमिगत जल कहलाता है और यह जल हमें हैंडपंप, नलकूप और कुओं से प्राप्त होता है। जब किसान अपने खेतों में आवश्यकता से अधिक रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक दवाएँ मिलाते हैं तो इनका असर धीरे-धीरे करके भूमिगत जल को प्रदूषित करता है। आप लोग जल प्रदूषण के कुछ प्रमुख कारणों को तो समझ ही गए होंगे और बच्चों, साथ ही आप यह भी समझ गए होंगे कि जल प्रदूषण का एक प्रमुख कारण हम मनुष्य हैं। हम सभी अपनी कुछ आदतों के कारण और कुछ क्रियाकलापों के कारण जल को प्रदूषित करते जा रहे हैं। हमें अपनी इन आदतों को और क्रियाकलापों को बदलना होगा, जिससे जल में प्रदूषण ना हो और हमें प्रयोग के लिए और पीने के लिए स्वच्छ जल मिल सके। हमें हमेशा याद रखना होगा कि पानी में, जल के किसी भी निकाय में, नदी, तालाब, झील, किसी में भी हमें किसी भी प्रकार की गंदगी, किसी प्रकार का गंदा पानी नहीं डालना चाहिए। ऐसा करके हम जल प्रदूषण को रोक सकते हैं और हमें पीने के लिए स्वच्छ जल प्राप्त हो सकता है। स्वच्छ जल पीने से ही स्वस्थ जीवन रहता है। बच्चों, अब आप लोगों को भी कुछ करना है। आइए जानते हैं आप लोगों को क्या करना है। यहाँ कुछ बिंदु दिए हैं। आप लोगों को इन बिंदुओं पर अपने साथियों और अपने घर के बड़ों से चर्चा करनी है।
अब देख लेते हैं आपको किन बिंदुओं पर चर्चा करनी है। तालाब या नदी के जल का उपयोग कौन-कौन करता है? आप लोगों को अपने आसपास के किसी तालाब या नदी का अच्छी तरह से अवलोकन करना है और पता करना है कि इस तालाब या नदी के जल का उपयोग कौन-कौन करता है। इनका उपयोग किन-किन कार्यों में किया जाता है। तालाब और नदी का जो जल है, इसका उपयोग किन-किन कार्यों में किया जाता है। क्या फैक्ट्री, कारखानों का प्रदूषित जल, कूड़ा कचरा आदि अपशिष्ट पदार्थ इनमें डाले जाते हैं? आपको यह भी पता करना है कि यदि आपके आसपास कोई फैक्ट्री या कारखाना है तो उसका प्रदूषित जल या कूड़ा कचरा कहीं आपके आसपास के तालाब या नदी में तो नहीं डाला जाता। क्या यह पानी पीने योग्य है? आपके आसपास जो नदी या तालाब है उसका पानी पीने योग्य है? क्या यह पानी हमारे स्वास्थ्य के लिए उपयुक्त है? और पानी में रहने वाले जीव जंतु जल से किस प्रकार प्रभावित होते हैं? आपको इन सभी बिंदुओं पर अपने साथियों से और अपने घर के बड़ों से चर्चा करनी है और चर्चा के बाद जो भी निष्कर्ष निकले आपको उस निष्कर्ष को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना है। और बच्चों, इस निष्कर्ष को आपको सबके साथ साझा भी करना है। आपको बताना है कि आपके आसपास जो नदी या तालाब है उसमें किस प्रकार का पानी है। क्या वह पानी पीने योग्य है? क्या वह पानी आपके और सभी के स्वास्थ्य के लिए उपयुक्त है? उस पानी में रहने वाले जलीय जीव जंतुओं पर आपके आसपास के तालाब या नदी के पानी का क्या प्रभाव पड़ता है? आप इन सब बिंदुओं पर विस्तार से चर्चा करें और अपने पास की नदी या तालाब के पानी के बारे में जानने का प्रयास करें। अब बच्चों, हम लोग आगे बढ़ते हैं और जानते हैं जल प्रदूषण के प्रभावों को। आप लोग अच्छी तरह से समझ गए हैं कि जल प्रदूषण का मुख्य कारण हमारी आदतें और क्रियाकलाप हैं। तो अब हम जानते हैं कि जल प्रदूषण से क्या-क्या प्रभाव पड़ते हैं हम हम पर, जलीय जीव जंतुओं पर, पेड़ पौधों पर और जानवरों पर जल प्रदूषण के क्या प्रभाव हैं। एक एक करके हम उन्हें विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे।
प्रदूषित जल का हमारे स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। बच्चों, गंदगी हमेशा ही बुरी होती है, चाहे वह गंदगी जल में हो या किसी और में। यदि हम गंदा जल प्रयोग करेंगे तो उसका प्रभाव हमारे स्वास्थ्य पर ज़रूर पड़ेगा। प्रदूषित जल हमारे स्वास्थ्य पर बहुत बुरा प्रभाव डालता है। ऐसे जल के प्रयोग से हैजा, पीलिया, अतिसार अतिसार को इंग्लिश में डायरिया भी कहते हैं और टाइफाइड रोग हो जाते हैं। बच्चों, स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ता है, यानी हमें प्रदूषित जल के प्रयोग से कई प्रकार की बीमारियाँ हो जाती हैं। कौन-कौन सी बीमारियाँ? पीलिया, हैजा, पेचिस, अतिसार, टाइफाइड आदि। इन रोगों के बारे में हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। प्रदूषित जल पीने से जानवर भी बीमार पड़ जाते हैं। जिस प्रकार प्रदूषित जल के प्रयोग से हमें बहुत सी बीमारियाँ हो जाती हैं, उसी प्रकार प्रदूषित जल के प्रयोग से जानवरों पर भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। जानवर बीमार भी हो जाते हैं, यानी हमें तो प्रदूषित जल प्रभावित करता ही है, प्रदूषित जल जानवरों को भी प्रभावित करता है, क्योंकि हमारी तरह ही प्रदूषित जल को जानवर प्रयोग करते हैं और वह भी बीमार हो जाते हैं। तालाब या नदी का जल प्रदूषित होने से उसमें रहने वाले जीव जंतु मर जाते हैं। बच्चों, आप लोग ये तो जानते ही हो कि पानी में तालाब या नदियों में बहुत तरह के जीव जंतु रहते हैं। क्या आप लोग नदी या तालाब में रहने वाले कुछ जीव जंतुओं के नाम बता सकते हैं? हम्म, बिल्कुल सही। तालाब में कछुआ, मेढक, मछली, केकड़ा और भी बहुत से जीव जंतु रहते हैं। जब यह जीव जंतु प्रदूषित जल में रहते हैं तो इनके स्वास्थ्य पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है। प्रदूषित जल में रहने के कारण यह जीव जंतु मर भी जाते हैं, यानी जल में यदि प्रदूषण बहुत अधिक हो जाता है तो उसमें रहने वाले जलीय जीव जंतु मर भी जाते हैं। पेड़ पौधों पर भी इस जल का प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है, इनकी वृद्धि रुक जाती है। बच्चों, जिस प्रकार हम सभी पर प्रदूषित जल का प्रभाव पड़ता है, उसी प्रकार पेड़ पौधों पर भी इसका प्रभाव पड़ता है। पेड़ पौधों की वृद्धि रुक जाती है, यानी उनका बढ़ना रुक जाता है। और यदि जल में प्रदूषण बहुत अधिक हो तो पेड़ पौधे सूख भी जाते हैं।
प्रदूषित जल से फसलों को भी नुकसान पहुंचता है। इन फसलों, फलों एवं सब्जियों को खाने से स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। बच्चों, फसलों में, फलों में, सब्जियों में पानी दिया जाता है। जैसा पानी हम इनमें देते हैं वह उसी प्रकार से बढ़ते हैं। यानी यदि फल, फसलों और सब्जियों में हम अच्छा पानी देंगे तो इनकी गुणवत्ता और पौष्टिकता बनी रहेगी। यदि इनमें दूषित जल यानी गंदा पानी दिया जाएगा तो इनकी पौष्टिकता और गुणवत्ता कम हो जाएगी। और ऐसे फल, सब्जी और फसलों को खाने से हमारे स्वास्थ्य पर भी बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। अब आप लोग जल प्रदूषण के बारे में समझ गए। जब जल में गंदगी हो जाती है तो जल प्रदूषण कहलाता है और इसका कारण कहीं ना कहीं हम मनुष्य हैं, हमारी कुछ गतिविधियां और क्रियाकलाप हैं। और हमने यह भी जान लिया कि प्रदूषित जल से हमारे स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ता है। अब हम प्रदूषित जल से होने वाले कुछ रोगों के बारे में जानेंगे। पहले हम प्रदूषित जल से होने वाले रोग और उनके लक्षणों के बारे में जानते हैं। सबसे पहले जानते हैं पेचिस के बारे में। बच्चों, पेचिस में पेट में मरोड़ के साथ बार-बार दस्त होते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कभी-कभी कोई बच्चा या कभी-कभी बड़े भी, उनके पेट में बार-बार दर्द होता है, मरोड़ होती है और दस्त लगते हैं। कभी-कभी तो पेचिस में दस्त के साथ खून भी आ जाता है। टाइफाइड। टाइफाइड में तेज बुखार, भूख न लगना और सिर दर्द। टाइफाइड का जो रोगी होता है उसको बहुत तेज बुखार होता है, भूख नहीं लगती और सिर में दर्द रहता है। और टाइफाइड में मरीज को बहुत कमजोरी हो जाती है। पीलिया, आंख, नाखून, पेशाब का पीला होना। जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, पीलिया में रोगी की आंख, नाखून और पेशाब पीले हो जाते हैं। इसमें भी रोगी बहुत कमजोर हो जाता है। हैजा, ज्यादा और लगातार उल्टी दस्त। आपने देखा होगा कभी-कभी बच्चों को या बड़ों को भी लगातार दस्त और उल्टी होते रहते हैं। बार-बार उल्टी और दस्त होने के कारण पानी, शरीर में पानी की कमी हो जाती है। यदि हैजा का इलाज समय पर ना मिले तो इससे मृत्यु भी हो सकती है।
मन की बात। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी भारत की जनता से साझा करेंगे अपने मन की बात रविवार 30 मई सुबह 11 बजे। आप भी माननीय।